नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है छह जनवरी शुक्रवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में पहली बार टेलीकॉम सर्जिकल स्ट्राइक हुई है। राजस्थान में दूरसंचार विभाग ने टेलीकॉम सर्जिकल स्ट्राइक की है। प्रोग्राम के तहत राजस्थान में नए साल पर करीब सात लाख से ज्यादा नंबरों को बंद कर दिया गया है। डिपार्टमेंट ने ये निर्णय लगातार बढ़ते जा रहे साइबर अपराधों और राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े मुद्दों को ध्यान में रखते हुए लिया है। इनमें वो सभी नंबर शामिल हैं जो फर्जी या गलत डॉक्यूमेंट से लिए गए थे या फिर संदिग्ध माने जा रहे थे। साथ में कुछ नंबर ऐसे भी हैं जो लंबे समय से कनेक्टिविटी में थे। वहीं एसओजी ने बारह हजार संदिग्ध मोबाइल की सिम के मामले को लेकर एफआईआर भी दर्ज की है। इसके अलावा अट्ठावन हजार कनेक्शन हैं जो कि हैं तो राजस्थान के, लेकिन दूसरे राज्यों में उपयोग किए जा रहे थे, उन्हें भी बंद किया गया है। राजस्थान सरकार की ओर से महिलाओं को जल्द ही बड़ी खुशखबरी दी जा सकती है। मासिक धर्म के दौरान परेशानियों से महिलाओं को अब नहीं गुजरना पड़ेगा। राजस्थान राज्य समाज कल्याण बोर्ड ने मासिक धर्म के दौरान महिलाओं को वर्क फ्रॉम होम करने सहित नौ प्रावधानों को राज्य सरकार के पास भेजने का निर्णय लिया है। अब राज्य सरकार इन प्रावधानों पर जल्द ही स्वीकृति दे सकती है। राजस्थान राज्य समाज कल्याण बोर्ड की द्वितीय साधारण सभा का आयोजन शुक्रवार को हुआ। बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर अर्चना शर्मा की अध्यक्षता में सभा का आयोजन हुआ। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के अंबेडकर भवन स्थित सभागार में हुआ। सीनियर टीचर भर्ती परीक्षा में पेपर लीक मामले में शामिल आरोपी सुरेश ढाका के जयपुर में संचालित अधिगम कोचिंग पर जेडीए अब एक्शन लेने की तैयारी में है। कोचिंग को शुक्रवार को नोटिस जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि कोचिंग की बिल्डिंग दो आवासीय प्लॉट को मिलाकर बनाई गई है। जिस कॉर्नर प्लॉट पर कोचिंग बनी है उसमें सरकारी जमीन भी दबा ली है। नोटिस के बाद अब तीन दिन में जवाब पेश करने का समय दिया है। मारवाड़ के लोगों की पहचान साफे का 18वीं नेशनल स्काउट गाइड जम्बूरी में भी क्रेज बना हुआ है। जम्बूरी आने वाले मेहमान साफा बांधकर सेल्फी लेते नजर आते हैं। बाकायदा इसके लिए एक सेल्फी पॉइंट बनाया गया है, जिसके सामने खड़े होकर मेहमान साफा बांधकर सेल्फी खिंचवाते हैं। जम्बूरी के पहले दिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत समेत कई नेताओं ने भी सेल्फी ली थी। जम्बूरी में साफों के साथ सेल्फी पॉइंट बनाने वाले जोधपुर के चनर सिंह इंदा की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। इनके नाम एक मिनट में चार साफे बांधने का वर्ल्ड रिकॉर्ड है। जम्बूरी की शुरुआत करते हुए राष्ट्रपति ने भी गुड वर्क कहते हुए इंदा की तारीफ की थी। झीलों की नगरी उदयपुर में सबसे खूबसूरत और प्रसिद्ध झील फतेह सागर है। यहाँ लोग बोटिंग और चाय कॉफी का मजा लेने के लिए आते हैं। यहाँ स्थानीय लोग, वीवीआईपी या कोई नेता हो, सब दिखाई दे जाते हैं। ऐसे में राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की बात करें तो वो भी यहाँ जाने का मौका नहीं छोड़ते हैं। गुरुवार को उदयपुर दौरे के दौरान सीएम अशोक गहलोत दिन भर कार्यक्रमों में व्यस्त रहे। इसके बाद रात को फतेह सागर झील पहुंचे और यहां मुंबईया बाजार के एक दुकान में चाय की चुस्की ली। इस दौरान उनके साथ गोविंद सिंह डोटासरा और मंत्री अशोक चांदना भी थे। सीएम को देख लोगों की भीड़ जमा हो गई।
कोहरे और शीतलहर के चलते राजस्थान में कड़ाके की ठंड जारी है। हालत ये है कि रात और दिन एक जैसे सर्द हो रहे हैं। हनुमानगढ़, गंगानगर और धौलपुर में तो दिन का तापमान भी 12 डिग्री सेल्सियस से नीचे चला गया है। वहीं जयपुर में सर्दी को देखते हुए आठवीं क्लास तक की छुट्टियाँ मकर संक्रांति तक बढ़ा दी गई है। इधर ठंड ने bikaner में सत्तावन साल का रिकॉर्ड तोड़ा है, जबकि दूसरे दिन भी सीकर, फतेहपुर और जोबनेर में तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। आज bikaner में पारा ज़ीरो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है, जिससे वहां कई जगह बर्फ जम गई। bikaner में जनवरी के महीने में सबसे कम तापमान उन्नीस में दर्ज हुआ था। राजस्थान में सीनियर टीचर भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में तीन मुख्य आरोपियों से पूछताछ में सामने आया है कि पकड़े जाने से पहले 20 और 21 दिसंबर को भी बस लेकर उदयपुर आए थे। इन दो दिनों में आरोपियों ने कुल पचहत्तर लोगों को पेपर सॉल्व करवाए थे। तीनों आरोपियों की रिमांड अवधि पूरी होने पर शुक्रवार को कोर्ट में पेश किया गया। यहां से जेल भेज दिया गया है। जयपुर में पिछले सात साल से स्मार्ट सिटी मिशन के तहत चल रहे प्रोजेक्ट्स की ग्राउंड स्थिति देखने आज जयपुर सांसद रामचरण बोहरा चार दीवारी के दौरे पर गए। चार दीवारी में एंट्री करने से पहले ही उन्हें गंदगी और कई खामियां दिखी, जिससे सांसद अधिकारियों पर नाराज नजर आए। उन्होंने अजमेरी गेट के एंट्री पॉइंट पर खराब पड़े फाउंटेन और वहां पड़ी गंदगी को देखकर नगर निगम हेरिटेज और स्मार्ट सिटी कंपनी के अधिकारियों से पूछा, आखिर ये सब क्या है? अगर एंट्री ही इतनी खराब है तो अंदर आने वाले पर्यटक के मन में तो स्मार्ट सिटी को लेकर कैसी धारणा बनेगी, ये आप बता दीजिए। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन रविवार 8 जनवरी को कोटा आएंगी। वित्त मंत्री बनने के बाद निर्मला सीतारमन का राजस्थान में ये पहला आधिकारिक दौरा होगा। निर्मला सीतारमन के इस दौरे के पीछे बड़ा रोल लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला का है। माना जा रहा है कि बिरला के कहने पर ही निर्मला सीतारमन राजस्थान में आ रही हैं। यही वजह है कि राजस्थान में ये कार्यक्रम कोटा में हो रहा है। राजस्थान में क्रेडिट आउटरीच प्रोग्राम के तहत लोन बांटने के लिए खुद सीतारमन राजस्थान आएंगी। इससे पहले आधिकारिक तौर पर निर्मला सीतारमन 2017 में राजस्थान आई थी, तब वे रक्षा मंत्री के तौर पर राजस्थान में आई थी। भरतपुर में दिन ब दिन अपराधियों के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं और कल वैर में दिन दहाड़े बैंक लूट के बाद आज फिर से कुछ चोरों ने पंजाब नेशनल बैंक को अपना निशाना बनाया। चोर बैंक की दीवार में हॉल कर उसके अंदर घुसे और वहीं से फरार हो गए। इसकी जानकारी तब लगी जब ग्रामीण खेतों की तरफ जा रहे थे तो उन्होंने बैंक की दीवार को टूटा हुआ देखा, जिसके बाद ग्रामीणों ने इसकी सूचना बैंक के कर्मचारियों को दी। घटना भुसावर थाना इलाके में बाछरेन गांव के पास स्थित पंजाब नेशनल बैंक की है। bikaner में महापौर सुशीला कंवर की अध्यक्षता में नगर निगम की साधारण सभा के लिए बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में एजेंडे में शामिल 10 विचारणीय बिंदुओं पर चर्चा की गई। इन बिंदुओं सहित महापौर की सहमति से रखे जाने वाले बिंदुओं पर पार्षद सदन में चर्चा की गई। इस बैठक में उप महापौर राजेंद्र पंवार, आयुक्त अरुण कुमार शर्मा और सुमन शर्मा सहित पार्षद उपस्थित रहे।
राजस्थान सरकार के आगामी बजट में यदि रोडवेज की मांगों को नहीं माना गया तो रोडवेज कर्मी 14 फरवरी को निगम मुख्यालय से रैली निकालकर विधानसभा का घेराव करेंगे। मार्च के बाद रोडवेज के पास मात्र 1500 बसों का बेड़ा बचेगा। इसके बावजूद सरकार रोडवेज में प्रतिदिन सफर करने वाले 10 लाख लोगों के बारे में सोच नहीं रही है। ये बात राजस्थान परिवहन निगम संयुक्त कर्मचारी फेडरेशन के प्रदेश महामंत्री सत्यनारायण शर्मा ने गुरुवार को धोइंदा स्थित बस स्टैंड पर पत्रकारों से बातचीत में कही। उन्होंने कहा कि राजस्थान में अवैध वाहन संचालन से रोडवेज को राजस्व का नुकसान हो रहा है। सीकर के पाटन थाना इलाके में मजदूर के दो बेटों को विदेश भेजने के नाम पर दो लाख रुपए की ठगी का मामला सामने आया है। दोनों युवकों को तीन बार दिल्ली बुला लिया और टिकट कैंसिल होने का बहाना बनाकर वापस उन्हें गांव भेज दिया। जब मजदूर ने रुपए वापस मांगे तो ठग ने उन्हें धमकी दी है। अब मजदूर ने पाटन थाने में मामला दर्ज करवाया है। सीकर के पाटन इलाके के रहने वाले कयूम खान का बेटा शाहरुख और साजिद बेरोजगार थे। चार मई 2022 को दांता रामगढ़ के रमेश सिंह उनके घर आया। आरोपी ने कयूम को कहा कि वो उसके दोनों बेटों को विदेश में अच्छी नौकरी लगवा देगा। हिमपात और बर्फीली हवाओं के चलते बिगड़े मौसम के मिजाज के बीच तेज सर्दी और कई शहरों में घना कोहरा छाया रहा। इस वजह से लगातार हवाई सेवाएं भी प्रभावित हो रही हैं। ऐसे में जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट इन दिनों उड़ानों के डायवर्जन के लिए स्टैंड बाय एयरपोर्ट बन रहा है। बीते सात दिनों में दिल्ली, अमृतसर, भोपाल, हैदराबाद सहित अन्य जगहों से 40 से अधिक उड़ानें जयपुर डायवर्ट होकर आ चुकी हैं। इसके साथ ही लंदन, सऊदी अरब की 10 से अधिक उड़ानें जयपुर आ चुकी हैं। तेज सर्दी के कहर के बीच में जिला कलेक्टर ने कोटा शहर में अवकाश घोषित किए हैं। शीतकालीन अवकाश को बढ़ाकर 7 जनवरी तक कर दिया गया है। गुरुवार को जिला कलेक्टर ने ये आदेश जारी किए थे, जो कि तत्काल प्रभाव से लागू थे। बावजूद इसके शुक्रवार सुबह तेज सर्दी के बीच बच्चे स्कूलों के बाहर नजर आए। बताया जा रहा है कि गफलत के चलते बच्चे सुबह सुबह स्कूल पहुंच गए थे, जिन्हें बाद में वापस घर भेज दिया गया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगी कुछ और बड़ी खबरों के साथ।